आप सभी को मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज आपा बनाना वाला हाँ Rabadi बनाऊंगा आपा, वो भी सीताफल से Rabadi बनाऊंगा। इंस्टेंट Rabadi है, हाफ के जी दूध में हाफ के जी आपा sitaphal rabdi बनाऊंगा। ये वीडियो ना पूरा जरूर देखो, बहुत ही कम पैसा में बहुत सारी Rabadi बनाकर तैयार करने वाली हूँ और बहुत टेस्टी Rabadi बना sitaphal rabdi. तो चलो इसने बनावा हाँ। उससे पहले अगर थे मेरे चैनल में नया हो तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लो। तो देखो अठा मैं ली हूँ दो सीताफल, पका हुआ सीताफल है, काफ़ी अच्छा पका हुआ, इसी तरह सब पका हुआ लेना देखकर। तो दो सीताफल है, दोनों को आपा तोड़ लूँगा पहले, दो पार्ट में इतना डिवाइड कर लूँगा आपा, बांट लूँगा। देखो इस तरह से सबसे पहले आपा इसका पल्प से क्रीम निकालेंगा। ये सबसे पहले मेथड है इस Rabadi न बनाने के लिए, sitaphal rabdi बनाने के लिए। तो देखो मैं इसने डिवाइड कर ली हूँ। अब एक स्टेनर लूँगा, छलनी लूँगा आपा, और इसमें एक चम्मच की सहायता से इसका पल्प न निकाल कर डालूंगा। इस तरह से देखो छलनी में डालते जाऊंगा। तो दोनों सीताफल के साथ आप यही करेंगे, दोनों को पल्प में निकाल कर छलनी में डाल दूंगा। तो इस तरह से देखो निकाल दिया पल्प ना आपा, और इस तरह से अब स्टैंड कर लूँगा चम्मच की सहायता से। इस तरह से आपा जोर जोर से चलाऊंगा, दाबांगा ना, प्रेस करूँगा तो नीचे से क्रीम निकलती जाओगी और इसमें जो बीज होगा, सीड्स जो होगा ना काला वाला, वो अलग हो जाओगा। तो देखो इस तरह से बीज अपने आप निकल जावा है चम्मच से चलाते चलाते, इसमें आप अलग से हटा दूंगा, इस तरह से निकाल दूंगा। तो देखो मैं सारा सीड्स ना निकाल दे रही हूँ इस तरह से। तो देखो मैं निकाल दी हूँ। अब छन्नी में जो यह पल्प जो बची है ना, आप बीच में देखो साइड पर मैं रख दी, फेंक दूंगा। और ये जो पल्प है ना, ये आप इस क्रीम के साथ मिक्स कर दूंगा। तो सारा क्रीम अच्छे से निकाल कर इसमें मैं डाल दी हूँ, क्योंकि इसको फ्लेवर जब आओगे ना Rabadi में, मुंह पर अपना बाइट्स आओगी इस, इस पल्प की, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी खाना में Rabadi. अब देखो अठे मैं हाफ के जी पैकेट दूध ली हूँ, और हो सका नहीं तो फिर थे भैंस को दूध लो, गाय को दूध मत लियो क्योंकि गाय का दूध काफ़ी पतलो हुआ है। पैकेट दूध ले लो या भैंस को दूध ले लो। तो हाफ के जी मैं पैकेट दूध ली हूँ। अब अठे मैं देखो दस रुपया की अठे मैं अमूल पाउडर ली हूँ, अमूल्या की पाउडर है यहाँ दस रुपया वाली पैकेट है। ये सारी पैकेट में जितनी पाउडर मैं डाल दूँगी। इससे Rabadi वाली फ्लेवर आओगी, काफ़ी गाढ़ो दूध बनोगो, बहुत जल्दी बन जाओगी और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आओगे। पता ही कौन चला कि किसमें आपका मिल्क पाउडर मिलाया। हाँ, तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर, बहुत कम दूध में बहुत सारी Rabadi मैं बना कर दिखाऊंगी थाना। तो इस तरह से अच्छे से अपन मिला लूँगा ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहा। अब देखो गैस के पास आ गई हूँ मैं, दूध न उबलने के लिए गैस में रख दी थी और अपना दूध उबल चुको है। अब इस टाइम पर आप दूध न गाढ़ो करेंगा। इस तरह से देखो गैस की फ्लेम ना मैं मीडियम लो में रख दी हूँ।
अब कंटिन्यू इसमें गाढ़ो करेंगे, रिड्यूस करेंगे और थोड़ी देर के लिए आठ से दस मिनट लगेगी और दूध अपनो गाढ़ो हो जाओगे, सीज कर आधो हो जाओगे। तो गाढ़ो करना है तब तक आप इसमें कंटिन्यू बीच बीच में चलाते रहूँगा, दूध काफ़ी अच्छी से गाढ़ी हो जाओगी। और साइड में जो मलाई लग जावा ना, साइड में जितनी भी रवा अपना इस तरह से आप कुचर कर निकाल लूँगा, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आओगे Rabadi में। तो ज़रूरी है साइड वाली निकालते भी जानो हाँ बीच बीच में, और इस तरह से चलाते हुए दूध ना आप गाढ़ो कर लूँगा। तो देखो दूध अपना काफ़ी गाढ़ो हो चुको है और इस तरह से देखो मैं इसमें साइड से जो मलाई सब लगी हुई है वो भी मैं निकाल रही हूँ अच्छी सा। अब देखो काफ़ी गाढ़ो दूध हो चुको है, आधो दूध हो चुको अपनो। अब इस टाइम पर आप इसमें डालेंगा चीनी डालेंगा पहले तीन चम्मच, तीन चम्मच काफ़ी है क्योंकि आप इसमें सीताफल भी मिलाना वाला तो सीताफल भी मीठो हुआ ना। अब अठे मैं कुछ केसर का धागा डाल दे रही हूँ जिससे बहुत ही अच्छा कलर और फ्लेवर आने वाला है। अब इन सबने अच्छी से मिक्स कर लूँगा चीनी ना और साथ में केसर का धागा ना। काफ़ी रिच Rabadi बनेगी, हाफ के जी दूध में बहुत ही रिच Rabadi से बनाकर रेडी करोगा, बहुत ही टेस्टी। देखो इस तरह से चलाते जाऊँगा, साइड की जो मलाई वो निकालना। देखो काफ़ी गाढ़ो हो चुका दूध अपना, मलाईदार दूध बनकर तैयार है। अपनी जो Rabadi है काफ़ी मलाईदार बन चुकी है। अब इस टाइम पर आप मिलाऊंगा इसमें sitaphal cream जो अपन निकाला था ना वो डाल दूंगा, सारी डाल दूंगा और इसने भी अच्छी से एक मिनट के लिए चला लूँगा, मिक्स कर लूँगा। तो बहुत अच्छे से इसमें चला लूँगा, इस तरह से मिला लूँगा, एक मिनट के लिए प्रोसेस करूँगा और उसके बाद अपन गैस की फ्लेम ना बंद कर दूँगा और एक बाउल में इसमें निकाल लूँगा। तो देखो सीताफल भी अच्छे से मिक्स हो चुकी है और गैस की फ्लेम ना मैं बंद कर दी हूँ। अब इसे एक बाउल में मैं अच्छे से कुचल लूँगी मलाई ना और निकाल लूँगी। तो काफ़ी टेस्टी सी Rabadi बनकर तैयार है अपनी sitaphal rabdi है, मैं बाउल में निकाल ली हूँ। अब थोड़ा सा मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ, थाना मन हो तो डालो नहीं तो मत डालो, लेकिन ड्राई फ्रूट्स डालने से रिच फ्लेवर आ जावा है, देखने में भी सुंदर लगा है। काजू है, किशमिश है, पिस्ता थे, जो चाहो वो डाल सको, कोई भी अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स डाल दो। अब देखो मैंने, मैं इसमें बनाकर तैयार कर ली हूँ। अगर थाने मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी रेसिपी ने लाइक करो, शेयर करो। अगर मेरा चैनल में नया हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो।